Hello and welcome to SOL Reporter, one stop solution for SOL students. तो जैसा कि आप सभी को पता है, sol के फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जामिनेशन 21 मार्च से स्टार्ट होने वाले हैं OBE मोड में। इसी के साथ साथ थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के ऐसे सभी स्टूडेंट्स जो दिसंबर 2021 में अपने Open book exam नहीं दे पाए थे, उनके लिए भी सेकंड फेज के एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाए जाएंगे और ये एग्जामिनेशन भी 21 मार्च से ही स्टार्ट होंगे OBE मोड में। अब बहुत से स्टूडेंट्स की एक क्वेरी आ रही है कि जो इन एग्जामिनेशन के लिए हमारा Admit Card आएगा वो Admit Card कब तक रिलीज़ किया जाएगा। तो देखिए, जनरली जो OBE एग्जामिनेशन होते हैं यानी Open book exam होते हैं, उसमें Admit Card जो है एग्जाम स्टार्ट होने के 2 से 3 दिन पहले ही आता है। तो आप मान के चलें आपके एग्जामिनेशन जो है 21 मार्च से स्टार्ट है, तो आपका जो Admit Card है वो मैक्सिमम आप अप्रॉक्सीमेटली लगा लें 17 या 18 मार्च के आसपास आपका Admit Card जो है रिलीज़ कर दिया जाएगा। उसके पहले Admit Card आने के कोई भी चांसेस नहीं है। तो फर्स्ट सेमेस्टर के जो भी स्टूडेंट्स इस बात को लेकर बार बार क्वेरी कर रहे हैं कि हमारा Admit Card कब आएगा, एग्जाम आने वाले हैं, तो अभी आप वेट करें, 17 से 18 मार्च के आसपास आपका Admit Card रिलीज़ किया जाएगा। क्योंकि जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन होता है इसमें आपको एग्जाम सेंटर तो देखना नहीं है, आपको अपने घर पे बैठ के या जहाँ भी आप बैठ के देना चाहें वहाँ अपने एग्जाम दे सकते हैं। तो इसलिए जो Admit Card है वो थोड़ा लेट यहाँ पे रिलीज़ किया जाता है। इसके अलावा ऐसे थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट जिनको सेकंड फेज़ के एग्जामिनेशन देने हैं, उनको यहाँ पे ध्यान रखना है कि उनमें से सभी स्टूडेंट्स के Admit Card रिलीज़ नहीं किए जाएंगे। Admit Card किन स्टूडेंट्स के आएंगे? Admit Card सिर्फ और सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स के आएंगे जिन्होंने दिसंबर 2021 में अपने एग्जाम नहीं दिए थे और उस समय उन्होंने अपने एग्जामिनेशन फॉर्म भी फिल नहीं किए थे। यानी कि उन्होंने अपना जो एग्जामिनेशन फॉर्म है या फिर कहें एग्जाम फीस जो है वो दिसंबर 2021 के जो एग्ज़ाम होने थे उसके बाद फिल किए हैं, यानी कि उन्होंने अभी एक भी एग्ज़ाम नहीं दिया है। तो थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के जो सेकंड फेज़ के स्टूडेंट्स हैं, अगर आपने एक भी एग्ज़ाम नहीं दिया है तो उसी केस में आपका Admit Card रिलीज़ किया जाएगा। अगर आपका मान लीजिए एक एग्ज़ाम रह रहा है या दो एग्ज़ाम रह रहा है तो उस केस में आपका Admit Card रिलीज़ नहीं किया जाएगा, आपको अपने एग्ज़ाम जो है बिना Admit Card के ही देने हैं। अब यहाँ पे एक क्वेरी और स्टूडेंट्स की आती है कि जो हमारा एग्जामिनेशन का रोल नंबर है वो हमें कैसे पता लगेगा। तो देखिए, जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उनका एग्जामिनेशन रोल नंबर तो उनके Admit Card में मेंशन होगा। जो सेकंड फेज के स्टूडेंट्स है एग्जामिनेशन रोल नंबर चेंज नहीं होता, तो, तो जो आपका एग्जामिनेशन रोल नंबर फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर में था या फिर जो फिफ्थ सेमेस्टर के एग्जाम देके आपका जो रो, रोल नंबर थर्ड या फोर्थ सेमेस्टर में था या उसके पहले था, वही सेम रोल नंबर आपका रहने वाला है, रोल नंबर आपका चेंज नहीं होगा। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इसके अलावा कुछ स्टूडेंट्स परेशान है कि जो डेट शीट है उसमें हमें एग्जाम की डेट वहाँ पे सही से समझ में आ नहीं रही है, तो आप Admit Card का वेट करें। Admit Card में आपके जो भी एग्जाम है उसके एग्जाम की डेट और एग्जाम की टाइमिंग सभी वहाँ पे क्लियरली मेंशन होगी, तो उस केस में भी आप Admit Card का वेट कर सकते हैं। और कोई आपकी क्वेरी हो एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग तो आप कमेंट सेक्शन में लिखें, डेफिनेटली भी उसके ऊपर मैं वीडियो लेके आऊँगा। अभी के लिए इन्फॉर्मेशन यही है कि जो आपका Admit Card है फर्स्ट सेमेस्टर का और जो सेकंड फेज़ का, सेकंड फेज़ में सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट्स का Admit Card आएगा जिनके सारे एग्जाम रह रहे हैं, जिनका एक या दो एग्जाम रह रहा है उनका Admit Card नहीं आएगा। तो ये Admit Card जो आपके 17 से 18 मार्च के आसपास तक रिलीज कर दिए जाएंगे। कोई और आपकी क्वेरी तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में लिखें या फिर Instagram पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरी आईडी है Vidya Sagar.
अगर वीडियो आपको पसंद है इसको आप लाइक करें, जो भी आपके फ्रेंड्स है जो Admit Card के रिगार्डिंग क्वेरी कर रहे हैं उनके साथ वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं। SOL से रिलेटेड या फिर फर्स्ट सेमेस्टर के OBE से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होगी वो चैनल पे आपको प्रोवाइड की जाएगी, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। For the time being that's the end of the video. Thank you.